हेलो एवरीवन, बच्चों आज मैं बहुत खुश हूं और मेरी खुशी का कारण ऐसा है कि जब आप ये पूरी बात सुनेंगे तो आप भी बहुत एक्साइटेड और बहुत खुश होने वाले हैं। बस यह वीडियो पूरा देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। बच्चों, आप सबका सपना है कि आप NEET 2024 के एग्जाम को फोड़ दें और एक अच्छे से कॉलेज में एंट्री लें और शानदार डॉक्टर बने भविष्य में। बच्चों, लेकिन एक चिंता आपको सताती थी, आप बार-बार हम फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के टीचर से आके पूछते थे, सर नई एनसीईआरटी से पढ़ें, पुरानी वाली से पढ़ें, जो चैप्टर नई एनसीईआरटी में नहीं है सर क्या वो हमारे नीट में उनसे क्वेश्चंस आएंगे, और हम लोग आपको बता नहीं पाते थे कुछ क्लियर कट। बच्चों सही सुन रहे हैं, आज इन सब दुविधा से दूरी हो गई। और क्योंकि ऐसा इसलिए हुआ बच्चों कि एनएमसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर 6/10/2023 आज की ही तारीख पर एक पब्लिक नोटिस आया है और ये पब्लिक नोटिस आपके SYLLABUS के रिगार्डिंग है, जिसमें पूरा SYLLABUS मेंशन कर दिया गया, यानी फिजिक्स में कौन से चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे, केमिस्ट्री में कौन से चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे, बायोलॉजी में कौन से चैप्टर से क्वेश्चन आने वाले हैं। बच्चों हालांकि ये इतनी बड़ी बात है कि जब आप मेरा ये वीडियो देखेंगे उसके बाद फटाक से आप अपने मोबाइल पे N M C dot O R G dot in search करेंगे और अभी वेबसाइट पर लोड होने के कारण वेबसाइट ओपन नहीं हो रही है। जब हो सकता है थोड़ी देर बाद सिचुएशन नॉर्मल हो जाए, अभी बहुत सारे लोग खोलने का प्रयास कर रहे हैं ओपन करने का, तो उसके बाद आप वेबसाइट से भी ये नोटिस देख सकते हैं। खैर देखिए यहां पर साफ साफ लिखा है, National Medical Commission has finalised the NEET UG 2024 SYLLABUS, the same has been uploaded on NMC's website. NMC की वेबसाइट पर ओपन है। बच्चों इसी नोटिस के लास्ट में सबसे पहला सब्जेक्ट आपका फिजिक्स, फिजिक्स का पूरा SYLLABUS आपको दिया हुआ है कि कौन-कौन सी यूनिट में आपसे सवाल पूछे जाएंगे फिजिक्स के। जैसे ही फिजिक्स समाप्त होती है बच्चों, फिजिक्स के बाद, अ, इसके बाद केमिस्ट्री का पूरा SYLLABUS आपको यहां पर मेंशन है कि केमिस्ट्री में किस किस पोर्शन से सवाल आएंगे। Some basic concept of chemistry, atomic structure, chemical bonding, chemical thermodynamics, thermochemistry, solution, equilibrium, और ठीक इसके बाद बच्चों लास्ट में बायोलॉजी का भी SYLLABUS आपका इसी में मेंशन है, इसी पीडीएफ में। बच्चों खुशी की बात इतनी ही नहीं है कि आपको SYLLABUS का अंदाजा पहले से हो गया है, इससे भी बहुत बड़ी खुशखबरी यह है कि जो आपका पेपर होगा वो नई वाली एनसीईआरटी से होगा। अरे सर क्या बात करते हैं, जी हां, ये बहुत खुशी की बात है कि आपका पेपर नई वाली एनसीईआरटी के हिसाब से होगा, यानी जो पोर्शन नई वाली एनसीईआरटी में है उसी से क्वेश्चंस आएंगे। तो वैसे बेटा पुरानी वाली एनसीईआरटी के हिसाब से बात करी जाए तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में बच्चों को टोटल 97 चैप्टर्स पढ़ने पड़ते थे, और अभी मैंने नई एनसीईआरटी से फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के चैप्टर्स जोड़े तो वो 79 आ रहा है। इसका मतलब अब आपको 97 नहीं, सिर्फ बच्चों 79 चैप्टर्स पढ़ने हैं डॉक्टर बनने के लिए। कितनी खुशी की बात है यार, अब तो सब कुछ तुम्हारे फेवर में है। एकदम जान लगा दो सिलेक्शन के लिए और फोड़ दो NEET 2024, एक सीट तुम्हारी होनी ही चाहिए, ठीक है। तो बच्चों जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में ये कैसा लगा आपको वीडियो। बहुत जल्दी अभी यूट्यूब पर इस पर ज्यादा वीडियोस अवेलेबल नहीं है, बहुत जल्दी हम लोगों ने आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचा दी, तो ज-, आ, आप हमारे चैनल को अपने फ्रेंड्स के साथ, सभी के साथ शेयर भी करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग, आ, इस जानकारी का लाभ उठा पाएं। और एक बात बच्चों, ये तो मैंने अभी आपको जल्दी की न्यूज बताई, इसके बाद मैं एक वीडियो बनाऊंगा सेपरेटली जिसमें आपको पूरे SYLLABUS, जो ये SYLLABUS है उसकी एनालिसिस करूंगा, आ, पूरा SYLLABUS आपको अच्छे से समझाऊंगा, आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। तो this is all बच्चों, thank you everyone, जय हिंद।